Hello guys, welcome back my new blog में आप सभी को गुड मॉर्निंग। सो गाइस, सुबह हो गई है और आ गया है सुबह सुबह फूल वाला बेचने के लिए। और खुशी को फूल लगाना बहुत पसंद है, मतलब कि उसको बहुत पसंद है। पूरे घर में बगीचा लगा चुकी है, फिर भी उसका दिल नहीं भरा तो फूल वाला आया तो बोला, बोली कि फूल लेना है। तो हम लोग नीचे उतर जाते हैं और सभी लोग फूल देखते हैं, पसंद करते हैं। और खुशी बहुत सारा मतलब फूल लेती है। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, सब फूल इकट्ठे रहते हैं तो बहुत बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए गेंदे का भी फूल है, इसमें मतलब अलग अलग सारे प्लांट्स हैं। और आरुष पूरब भी सो के उठ गए थे, पूरब के पापा भी सो के उठ गए, सभी लोग इकट्ठा होके देख रहे थे, सब चूज़ कर रहे थे कौन सा फ्लावर घर में नहीं है वो हम लोग लेंगे, डिसाइड कर रहे थे। और इधर मिर्ची के भी पौधे थे, मिर्ची मतलब गोल वाली तीखी तीखी जो होती है ना, वो वाले पौधे हैं। और इसमें बहुत सारे पौधे हैं, जैसे गुलाब के पौधे। फिर हम लोग पौधे लेने के बाद फिर तभी आ जाते हैं दिया देने के लिए हम लोग के घर कुम्हार। वो मतलब दिवाली हो या एकादशी तो हम लोग को घर पे ही दिया देने आ जाते हैं। और फिर हम लोग यहाँ सिलेक्ट करते हैं, सब लोग दिया सिलेक्ट कर रहे हैं। और आरुष पूरब को छोटे छोटे वो क्या बोलते हैं उसको, भरके जैसा रहता है ना, उसको बहुत पसंद आया, बोला इसमें मैं तो चाय पीऊँगा, तो वो अपने लिए वो भी लेता है। और देखिए यहाँ गांव में बहुत आसान हो जाता है कि मतलब सब कुछ घर पे ही आके मिल जाता है। हमारे घर पे सब लोग लेके आते हैं, चाहे फूल वाला हो या कुम्हार हो, कुछ भी लेना है मतलब घर पे ही आ जाते हैं लोग, फ़ोन कर दो तो घर पे आ जाते हैं देने के लिए। और ये कुम्हार हमारे बहुत, हम लोग छोटे छोटे थे ना उससे पहले के हैं, तो उन्हीं के यहाँ से हम लोग दिया लेते हैं। और गांव में एक बात अच्छी है कि बहुत कम ही पैसे में हमें हर एक चीज़ मिल जाती है। तो यहाँ दिया काउंट कर रहे थे तो मम्मी पाँच सौ दिए लिए। और एकादशी के दिन हम लोग खूब सुंदर सा घर को सजाएंगे और मैं आप लोगों को दिखाऊंगी भी कि मैं कितना सुंदर सजाई हूँ। और फिर तभी हम लोग के घर के पास एक मोर दिखता है, आरुष को बहुत पसंद आया, बोला मम्मी देखो वो क्या इतना बड़ा कर है। तो वो घूम रहा था, तो सुबह सुबह देख के बहुत अच्छा लगा, घर के सामने ही है। तो दो थे और उसके बच्चे भी थे, तो हम लोग, मैं बोली कि उसको थोड़ा शूट करके आप लोगों को भी दिखा दूँ, कितना सुंदर लग रहा है। हाँ, हरे हरे सब पौधे हैं उस पर और उस पर बैठा हुआ है। और यहाँ सुबह सुबह मतलब सुबह का नज़ारा तो गांव में बहुत अच्छा लगता है और मस्त हवा, इतनी अच्छा हवा चलता है और अच्छा लगता है। वरना शहर में तो वही केमिकल केमिकल, वापी में तो आप लोग जा नहीं सकते हैं। और ये देखिए हमारे टेरेस पे एक मोर बैठा हुआ है और इसको देख के मतलब पूरा बारूस बहुत खुश हो रहे थे, उनको कुछ नया देखने को मिल रहा था। और ये लोग गांव इसीलिए आते हैं कि हमको कुछ नई नई चीज़ें देखने को मिलेगी। तो मेरे घर के सामने बहुत सारे पेड़ हैं और बहुत मतलब बहुत सुंदर लगता है। गांव आओ तो अपनी पुरानी यादें ताज़ा हो जाती हैं।
और फिर उसके बाद ये सब करने के बाद फिर मैं नहा के हो जाती हूँ रेडी और मुझे जाना था अपने जेठानी जी के मायके सबसे मिलने के लिए। तो मैं और पूरब Aarush सब लोग रेडी हो जाते हैं और हम लोग निकल जाते हैं घर के लिए। तो तो गाइस मैं आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इधर सब बच्चे स्कूल से पढ़ के आ रहे थे और हम लोग जा रहे हैं दीदी के यहाँ, वहाँ भी बहुत इंजॉय करेंगे, अच्छा लगता है वहाँ भी। और वहाँ मैं पहुँचती हूँ तो पानी वानी पी के फिर इधर मैं देखती हूँ एक नई चीज़ की मतलब पेड़ पे भी लौकी फरी हुई। मैं पूछती हूँ भाभी ये क्या है, तो वो बोलती हैं लौकी है। मैं बोली यार मैं फ़र्स्ट टाइम मतलब इक्कीस बाईस साल की उम्र में गांव में रही हूँ, फिर भी मुझे आज पता चला कि पेड़ पे लौकी है। पर काफ़ी लोगों को पता है और काफ़ी लोगों को नहीं पता है, बट मुझे अब पता चला कि हाँ पेड़ पे लौकी फरती है। तो मैं आप लोगों को मैं दिखा देती हूँ कि मैं इतने साल गांव में रहने के बावजूद मुझे नहीं पता था कि पेड़ पे लौकी फरती है। तो फिर उसके बाद पूरब के पापा आ जाते हैं, फिर उनको भी मैं दिखाती हूँ कि ये देखिए पेड़ पे लौकी फरी हुई है। हाँ तो वो भी देख के बहुत आश्चर्य हो जाता है क्योंकि लौकी मोस्टली मतलब कि बे ऐसे रहती है उसमें रहता है, बट लेकिन ये पेड़ पे पूरा मोटा सा पेड़ था उस पर फरा हुआ था। और ये है लहसुन की खेती, मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि मतलब इतने बड़े बड़े लहसुन के पौधे हो गए। और ये सब जो है ना बटाका मतलब आलू, आलू की खेती है। देखिए कितना अच्छा है। और बस कुछ दिन में आलू भी तैयार हो जाएंगे। और ये धनिया की खेती है। और इधर हरा हरा पालक है, जैसे बोलते हैं ना एकदम फ्रेश खेत में का खाने का मज़ा ही कुछ और है। सो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कितना अच्छा है, मतलब कि वहाँ भी बहुत सारे पौधे हैं। फिर उसके बाद हमें मिलते, फिर उसके बाद मैं आप पूरा Aarush को लेके जाती हूँ। फिर मैं बोलती हूँ कि चलो और एक पौधे देखती हूँ और मैं तुम्हें नया पौधा दिखाती हूँ। तो उसको लेके मैं घुमा, फिर इसके बाद ये पौधा देखने के बाद फिर दूसरे तरफ मैं जाती हूँ तो वहाँ एक नींबू का बहुत बड़ा पौधा था और उस पर हरा हरा नींबू लगा हुआ था और एक बहुत बड़ा मतलब कि पीला सा नींबू था। तो Aarush बोला मम्मी ये क्या है, ऑरेंज है? मैं बोली नहीं ऑरेंज नहीं है, लेमन है। तो Aarush बोलता है कि मम्मी इसको तोड़ के मुझे दो ना। तो उसकी खुशबू भी, तो उसकी मतलब कि फ्रेश चीज़ों की खुशबू भी अच्छा लगता है और तोड़ो तो और मज़ा आता है। तो फिर Aarush जिद करने लगा कि मम्मी मुझे दीजिए मुझे दीजिए, तो मैं उसको तोड़ के दे रही हूँ। और Aarush लेके बहुत खुश होता है कि मम्मी ये है क्या, <laughs> वापस से पूछने लगता है, बोलता है मुझे भी तोड़ना है मुझे भी तोड़ना है। तो मैं बोली नहीं बेटा अभी सब पका हुआ नहीं, सब हरे हरे थे। तो फिर उसके बाद मैं Aarush को बोलती हूँ चलो फिर अब दूसरी तरफ हम लोग चलते हैं, दूसरी जगह मैं तुझे कुछ दिखाती हूँ।
तो फिर उसको लेके मैं आती हूँ दूसरी तरफ़ और उसको पता है छोटे छोटे मतलब गाय के बच्चे या भैंस के बच्चे उसको बहुत मतलब बहुत पसंद है, गाँव में वो बहुत पसंद करता है। तो उसको वहाँ वो भी दिख जाता है तो बोलता है, मम्मी यहाँ आओ, ये देखो छोटा सा बच्चा है। तो फिर उसको बोलता है, मैं उसको टच करूँ, मारेगा तो नहीं ना टच करूँ? तो फिर मैं बोली, उसको टच कर सकते हो बेबी, वो नहीं मारेगा आपको। तो वो बहुत खुश होता है मतलब गाय का बच्चा देख ले या भैंस का बच्चा दे दे, उसको बहुत, वो हमेशा खुश ही रहता है। और या तो घर पे डॉगी हो। सो गाइस मेरे घर पे तो यहाँ पे डॉगी है छोटा सा, उसको सारे दिन परेशान करता रहता है। मतलब अभी तो उतना ज़्यादा पहचानता नहीं है, पर लेकिन उसको हर डॉगी, चाहे जंगली डॉगी, ऐसे ही रोड पे घूमने वाले डॉगी लोग भी बहुत पसंद है मेरे आरुष को। और फिर उसके बाद उसको दिख जाती है बिल्ली, घर में घूम रही थी तो उसके लिए वो मांग के लाता है दूध अपनी मामी से, बोलता है, मामी मुझे दूध चाहिए, मैं बिल्ली को दूध पिलाऊँगी। और वो जैसे ही कटोरी को रखता है ना तो तब तक बिल्ली आके दूध पीने लगती है। तो देख के आरुष बहुत खुश होता है कि मैंने बिल्ली को दूध पिलाया। फिर फिर उसके बाद शाम हो जाती है तो अब ये हम लोग का घर पर आने का समय हो जाता है। फिर हम लोग सबसे मतलब मिलते हैं, सबसे मुलाकात करने के बाद फिर हम लोग बोलते हैं कि चलो अब घर चलते हैं, क्योंकि शाम हो गई थी तो फिर मायके में भी आना था, तो इसके लिए हम लोग घर पे आ गए। और ये देखिए बिल्ली वहाँ छुप के बैठी हुई है, क्योंकि वो पी रही थी दूध को, तो आरुष जाके टच करने की कोशिश करता है। तो फिर उसके बाद हम लोग सबसे लेते हैं विदाई और फिर हम निकल पड़ते हैं घर की तरफ। और ये देखिए बहुत सुंदर है गांव में, देखो कैसे खेती हो रही है, लोग काम कर रहे हैं और इतना पतली पतली मतलब।
तो गाइस रात के बज गए हैं साढ़े नौ और गांव में लोग जल्दी सो जाते, तो आरुष पूरब भी सो गए। सो आज का ब्लॉग मैं यहीं पे करती हूँ एंड अगर आपको हमारा ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। Bye, good night.